नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel all about life में कब कितना कैसे में। आज हम बात करने वाले हैं ORS oral rehydration salts के बारे में। यहाँ पर मैंने दो सैकेट लिया है। पहला है ORS गवर्नमेंट हॉस्पिटल का, दूसरा इलेक्ट्रॉल है जो कि आपको मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। ये दोनों ही डब्ल्यू एच ओ फार्मूला पर बेस्ड हैं एंड आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इसमें हम आपको इसका क्विक डेमो भी दिखाएंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमें ORS कब लेना चाहिए। डिहाइड्रेशन जैसे कि लूज मोशन, वॉमिटिंग, डायरिया के केस में आप इसे ले सकते हैं। लो बीपी होने पर आप इसे ले सकते हैं। जब भी बॉडी से वाटर लॉस ज़्यादा हो जाए तब आप इसे ले सकते हैं। कई बार हम धूप में बाहर कहीं काम कर रहे होते हैं, बहुत पसीना बह जाता है, हमें लगता है जैसे एनर्जी है ही नहीं बॉडी में, तब आप इसे समर में ले सकते हैं। कितना और कैसे लेना है वो मैं आपको बता देती हूँ। पैकेजिंग पर सारा डिटेल मेंशन है। दो साल से कम उम्र के बच्चों को 50 टू 100 एम एल देना है। दो से दस साल के उम्र के बच्चों को 100 टू 200 एम एल आपको देना है। और जो 10 साल से अधिक उम्र के बच्चे हैं, जितना अधिक वो पी सकें उतना आप उन्हें दे सकते हैं। कैसे इसे बनाना है वो मैं आपको बता देती हूँ। एक लीटर बॉयल वाटर को आपको ठंडा करना है, उसके बाद एक सैकेट उसमें पूरा मिक्स कर देना है। यहाँ पर मैंने लिया है 500 एम एल वाटर, तो मैं हाफ सैकेट ही इसमें मिक्स कर रही हूँ। दोस्तों, जब भी आपको लूज मोशन की शिकायत है, तब आपको जब भी दस्त हो रहा है, आप इस पानी को पिए ताकि आपके बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी ना हो। अब हम जान लेते हैं कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। ORS लेने से बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट्स जाते हैं जो कि बॉडी का जो भी लॉस हुआ होता है उनको ठीक कर देते हैं, जिससे बॉडी का प्रॉपर नॉर्मल फंक्शन होने लगता है। इसके कुछ प्रिकॉशन भी हैं। हाई बीपी वालों को ये नहीं लेना चाहिए। जिनको किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम है या फिर यूरिन से रिलेटेड प्रॉब्लम है उन्हें भी ये नहीं लेना चाहिए। इसका सेल्फ लाइफ है दो साल एंड इसके साइड इफेक्ट है नोजिया एंड वॉमिटिंग। प्राइस है ट्वेंटी रुपीज़। दोस्तों, आपको ये अच्छे से घोल कर पीना है, आपको इसे नमी से दूर रखना है। साथ ही साथ आपने अगर इसको प्रिपेयर कर लिया है तो 24 घंटे के अंदर आपको कंज्यूम करना है, वरना ये ख़राब हो जाता है। अगर आपके लिए वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल हुआ हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को ऐसे और भी वीडियोज़ देखने के लिए। Take care, be healthy, be safe, bye bye.